क्या आपने कपी किसी छोटे से न्यूबॉर्ण बेबी को देखा है? छोटे-छोटे से पैर होते हैं, छोटे से हाथ, पिंक कलर की चीक सोते हैं, और पिंक कलर की नोज, छोटे-छोटे से कान होते हैं. लेकिन अगर यही ही अगर उस newborn baby के अगर body parts कम हो जैसे कि हाथ ना हो पैर ना हो कान ना हो तो कितना अजीब लेगेगा ना दिखने में तो चलिए आज हम ऐसी ही एक movie के बारे में बात करने वाले हैं जिस movie का नाम है Droneo और यह एक Japanese dark fantasy film है जो कि 2007 में आई थी और यह एक comic book manga जो कि 1960 में आई थी उस पर based है और इसकी IMDB rating की बात करें तो 6.4 है इस movie को आप Netflix पर देख सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और अगर आप इस चानल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए अगर आप पुराने हैं पहले से आप हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो जाद जाद अपना प्यार दिखाए शेर कीजिए इस वीडियो और लाइक करें और लाइक करें तो चलिए शुरू करते हैं मूवे की शुरुआत में हम एक बार को देखते हैं जहां एक लड़गी मास्क लगा कर डांस कर रही होती है तबी हाकी मारू नाम का एक लड़गा अचानक से स्टेज पर आकर इस लड़गी के मास्क को अपनी तलवार से काट कर लड़गी के फेस से निकाल देता है जहां हम देखते हैं कि वो लड़की कोई नॉमल लड़की नहीं बलकि एक डीमन स्पाइडर है ये देख वहां मौझूद लोग शौक हो जाते हैं और इधर इधर भागने लगते हैं तब ही हाकी मारू अपने हाथ को बाहर निकाल कर एक नाइफ निकालता है और उस डीमन पर अटैक कर देता है जिससे दोनों के बीच में खदरनाक लड़ाई होने लगती है जिससे देख कर लोग हैरान हो जाते हैं जिस दोरान हम देखते हैं कि हाकी मारू की बाड़ी पर लगी चोट अपने आप ठीक हो जाती है और वो अपनी फाइटिंग स्किल से उस डीमन को मार डालता है जिसके मरने के तुरंत बाद हाकी मारू का टूटा हुआ पैर वापसे ठीक हो जाता है आखिरकार हाकी मारू कौन है और उसकी बाड़ी ऐसी क्यों है यह हमें फ्लेश बैक में दिखाया जाता है जहां हम कुछ साल पहले हाकी मारू के फादर को देखते हैं जो कि एक राजा होते हैं हाकी मारू के फादर ने 48 डीमन के साथ एक डील की थी कि उनके किंडम में सब कुछ अच्छा बना रहेगा और हमेशा उनके किंडम में मनी और प्रोस्पारिटी रहे लेकिन डीमन ने ये डील हाकी मारू के बदले की थी, इसलिए जब हाकी मारू पैदा हुआ, तब उसकी बॉड़ी पर कोई भी बॉड़ी पार्ट नहीं होता है, क्यूंकि डीमन ने हाकी मारू के पैदा होने से पहले ही उसे खा लिया था, अब राजा को लगता है कि उसका ब बचाने के लिए experiments करने लगता है जिससे वो एक war में मरे हुए बच्चों के body parts को इकठा करके हाकी मारू की body में जोड़ देता है इसके बाद जुकाई हाकी मारू के बड़े हुने पर उसे martial art सिखाने लगता है और साथ ही वो हाकी मारू के हाथों में blade लगा देता है ताकि वो शिकार कर लिया था इससुनकर हाकी मारू को बहुत बड़ा लगता है कि आखिर डीमन ने उसके साथ इतना बुरा क्यूं किया इसके बाद हाकी मारू ड्साइड करता है कि वो सभी के पर exactement करे but को शिकार करेगा जैसे की इन्हों ने उसका किया था दोस्तों यही कारण है कि ह हाकिमारू जब भी उन 48 डीमन्स में से किसी को भी मारता है तो उसका एक रियल बॉड़ी पार्ट वापस आ जाता है साथी हाकिमारू के जाद दर बॉड़ी पार्ट जुकाई ने मैजिक से जोड़े थे इसलिए जब भी उसकी बॉड़ी पर कोई भी चोट लगती है तो अप को दिया ड्रोनों ने वीवा से ही हाकिमारू की कहानी को सुना था इसलिए वह हाकिमारू के साथ चलने का कहती है लेकिन हाकिमारू अकेले रहना चाहता था पर ड्रोनों हाकिमारू के मना करने के बाद भी उसके साथ जाने लगती है अब थोड़ी दूर के सफर के बाद उन हुए अपने बच्चे को शर्धांजली दे रहे थे तब ही ड्रोन उनके सामने आती है और उनसे कहने लगते हैं अगर तुम लोग अपने बच्चों को पाल नहीं सकते तो उन्हें पैदा ही क्यों करते हो असल में ड्रोनों को इतना खुझ सा इसलिए आ रहा था किकि वो बच जिब मारे गए इसके बाद रोनों और हाकिमारू डीमन्स को मारने के लिए हांसे निकल जाते हैं जिस दुरान उन्हें उस विलेज का एक आदमी मिलता है जो कि अपने आपको उस विलेज का वेपारी बताता है यहां वेपारी उन दोनों को अपने घर में रेस्ट करने के इन्वाइट करता है क्योंकि उसे लगता है कि वो दोनों काफी दूर से आ रहे हैं और ठकी होए हैं दोनों उसके इन्विटेशन को एक्सेप्ट कर लेते हैं उसके साथ उसके घर जाने लगते हैं घर पहुंचने पर वो दोनों उस वेपारी की दस लड़कियों को देखते हैं जो कि दिखने में बिल्कुल एक जैसे ही थी, जिसे देखकर दोनों ही हैरान हो जाते हैं, इसके बाद व्यपारी उन दोनों को अच्छे से रख कर खाना खिलाता है वे रात होने पर दोनों रेस्ट करने लगते हैं। ट्रैप डॉर को देखते हैं जिसे ओपन करने पर वो एक बेस्मेंट में जाते हैं जो कि एक लंबी सुरंग की तरह दिखाए दे रहा था जिसके बाद वो वहां से आगे बढ़ते हैं तो उसी आश्रम में जाकर निकलते हैं जहां आग लगने से कई बच्चों की जान चली ग मारीफ को अब ऑपनी बचाने की कोशिश करता है और असली रूप में आ आकर हाकी मारू से बचकर उढ़ने लगती है पर अब Hebrew जांत बच्चाओ स्वेच को पकर लेता構 और नीची की और खीजने लगता है तब ही हाकी मारू अपनी तलवार से उस विच पर अटैक कर देता है और उसे जान से मार डालता है जिसके मरने के बाद उस विच के द्वारा खाये हुए सभी बच्चों की आत्मा भार आ जाती है और सभी उस विच से फ्री हो जाते हैं ऐसे ही साथ में रहते रहते उन दोनों में काफी अच्छी फ्रेंशिप हो जाती है। रास्ते में आगे बढ़ते वक्त उनके सामने एक डीमन आता है जिसका फेस तो इंसान की तरह होता है पर बॉडी पेड़ जैसी बनी हुई होती है। डीमन हाकी मारू और ड्रोनों को मारने के लिए अपने मूँ को खोल कर कई सारी पत्यों को बाहर निकालता है जो कि उन दोनों पर अटैक करने लगता है। बाद हाकी मारू का गलाव वापस आ जाता है अब थोड़े आगे जाने पर ही उन्हें एक और डीमन मिलता है जिसे हाकी मारू बड़ी आसानी से मार डालता है जिसके कि उसका हाथ वापस आ जाता है। वक्त वहाँ कुछ चोर आ जाते हैं जिन से डर कर सभी लोग भाग जाते हैं पर हाकी मारू अपनी जगे से हिलता भी नहीं है। इसलिए वो चोर उसे मारने के लिए आगे बढ़ते हैं पर वो नहीं जानते थे कि हाकी मारू को मार्शलार्स आते हैं। अब जैसे ही वो लोग हाकी मारू पर अटेक करते हैं तो हाकी मारू उन पर अटेक करकर अपनी फाइटिंग स्किल्स से उन्हें मार देता है। इसके बाद वहाँ उस राजे का राजकुमार आ जाता है जो कि हाकी मारू को सैना पती बनाने के लिए अपने साथ महल ले जाने लगता है। उससे सब कुछ याद आ जाता है कि वह राणी ही उसकी असली मदर है। इसके बाद हम देखते हैं कि डोनों हाकी मारू के पास वापस आ जाती है और पुरानी यादों को पुला कर फिर से न्यू लाइफ स्टार्ट करने का कहती है। सुनकर हाकी मारू भी उसकी बाद मान जाता है। इस दोरान हम हाकी मारू के फादर को देखते हैं जिससे एक डीमन बहकाता है कि हाकी मारू तुमसे तुम्हारा राज़त छीनना जाता है। जिसके बाद हाकी मारू का छोटा भाई और उसका फादर उसे मारने के लिए निकल जाते हैं। हाकी मारू के ओ मारने के लिए आगे बढ़ती है पर हाकी मारू भी उन्ही का बेटा था इसलिए वो रुक जाती है। फाइटर है इसलिए उसके फादर भी उसके सामने टिक नहीं पाते हैं। हाकी मारू से उसे मारने को बोलता है क्योंकि राजा के मैने पर ही डेविल की मौत होगी। इसलिए हाकी मारू उस डेविल पर अटैक करता है उसे जान से मार डालता है जिससे कि उसके फादर की भी डेथ हो जाती है। इसके बाद हम हाकी मारू के छोटे भाई को देखते हैं जोकि जिन्दा हो चुका है और उसे अपने कीव वेपर बहुत ज़्यादा गिल्ट होता है। इसलिए हाकी मारू को अपने बड़े भाई के रूप में एकसेप्ट कर लेता है और उसे इस राजे का राजा बनने को कहता है जिस पर हाकी मारू मना कर देता है। असल में हाकी मारू को राजा नहीं बनना था, क्योंकि उसका मकसद सिर्फ दुनिया से डीमन्स और डेविल्स को मारना था, ताकि पूरी दुनिया डीमन्स के डर के बिना अच्छे से जीए इसके बाद हाकी मारो ड्रोनों के साथ वहाँ से चला जाता और इसी के साथी मूवी हैं एंड हो जाती है